अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आपके साथ यमी से फोर लेयर्स वनीला केक की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। केक का बैटर तैयार करने से पहले हम सांचा जो भी हमें इस्तेमाल करना है उसको हम पेपर लगा के ग्रीस कर लेंगे। पेपर ना यूज़ करना हो तो आप मैदा भी छिड़क सकते हैं ग्रीस करके। और अवन को गर्म करेंगे हम 180 डिग्रीज़ पर। केक बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे मैदा 95 ग्राम, चीनी लेंगे हम 100 ग्राम। 100 ग्राम चीनी लेकर उसको अच्छे से पीस लेना है हमने। फिर घी इस्तेमाल करेंगे हम 57 ग्राम, एक अदद अंडा इस्तेमाल करना है, दूध इस्तेमाल करेंगे 60 एमएल के करीब, Baking Powder हमने इस्तेमाल करना है हाफ़ टी स्पून और नमक इस्तेमाल करना है चुटकी। साथ ही हमने Vanilla Essence इस्तेमाल करना है। मैदे में हम नमक और Baking Powder शामिल करके इसको अच्छे से हम छान लेंगे। एक बाउल में अंडा और पिसी हुई चीनी शामिल करके अच्छे से बीट करेंगे। इसको हमने इतना अच्छे से बीट करना है कि जैसे इस वक्त ये जर्दई रंग है, ये रंग इसका बदल जाए, हमें इसको इतना बीट करना है। अब हम इसमें घी शामिल करेंगे और इसको अच्छे से बीट कर लेंगे। घी की मिक्सिंग करने के बाद अब हम इसमें Vanilla Essence के चंद कतरे शामिल करेंगे और इसको हल्का सा बीट कर लेंगे ताकि Vanilla Essence अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर हम इसमें दूध शामिल कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मैदा शामिल करेंगे। मैदे में हमने Baking Powder और नमक शामिल करके अच्छे से छान लिया था। बीटर की सबसे स्लो स्पीड से हमने मैदे को मिक्स करना है। जब मैदा डाल लेंगे तो उसके बाद हमने हाई स्पीड पे बीट नहीं करना। अब केक बैटर को जो हमने पैन तैयार किया है उसमें डालेंगे और इसको हमने बेक करना है। 180 डिग्रीज़ पे हमने इसको बेक करना है 25 से 30 मिनट के लिए। केक बेक हो चुका है, तकरीबन 25 मिनट में ये तैयार हुआ है। इसको थोड़ा ठंडा करके पैन से निकालेंगे। केक हमारे पास अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसको पैन से निकाल लेते हैं और इस तरह के हम दो केक तैयार करेंगे और उसके बाद इसकी हम frosting करेंगे। दोनों केक हमने बेक कर लिए हैं। frosting करने से पहले हम क्या करेंगे कि केक को एक लेवल में लेकर आएंगे। बेकिंग करते टाइम जो उभर जाता है उस हिस्से को हम कट करके इसको लेवल कर लेंगे।
फिर उसके बाद हम केक को सेंटर से टू इक्वल पार्ट्स में कट कर लेंगे ताकि हम इसकी frosting अच्छे से फोर लेयर्स में तैयार कर सकें। frosting के लिए हम तकरीबन 150 ml के करीब whipping cream लेंगे। ये बहुत ही ठंडी क्रीम होनी चाहिए और हमने इसको हाई स्पीड पर बीट करना है। और जितनी ठंडी क्रीम होगी ये उतनी ही अच्छी बीट होगी। तो हमें इसको हाई स्पीड पर तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए इसको बीट करना है तो इसकी हमारे पास जो है थिकनेस बहुत अच्छी आएगी। तो हम इसको अच्छे से बीट करते हैं, उसके बाद हम इसको केक पे अप्लाई करेंगे। बस अच्छे से विप हो चुकी है। अब हम इसको जो केक स्पॉन्ज है उस पर अप्लाई करेंगे। केक स्पॉन्ज जो हमने तैयार किया उसकी एक लेयर लेंगे और उसको शुगर सिरप के साथ अच्छे से सोक कर लेंगे। बहुत अच्छे से हमने इसको सोक करना है ताकि इसकी सॉफ्टनेस अच्छी रहे। शुगर सिरप से सोक करने के बाद हम इसके ऊपर क्रीम अप्लाई करेंगे। ये लेयर आप अपने हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं कि हल्की लेयर चाहिए या ज़्यादा हमें चाहिए। तो हम इसके ऊपर एक अच्छी लेयर अप्लाई करेंगे क्रीम की। फर्स्ट लेयर पे क्रीम अप्लाई करने के बाद हम sponge cake की एक और लेयर लेंगे और उसको इसके ऊपर सेट करके शुगर सिरप के साथ इसको हम बहुत अच्छे से सोक कर लेंगे। फिर हमने सेकंड लेयर क्रीम की दोबारा से लगानी है और इसी हिसाब से जिस हिसाब से हमें पसंद हो हम इसके ऊपर क्रीम की एक लेयर सेट कर देंगे। फिर एक और केक स्पॉन्ज की हम लेयर लगाएंगे, उसको अच्छे से सेट करके शुगर सिरप के साथ अच्छी तरह से सोक कर लेंगे। सोक करने के बाद अब हम इसके ऊपर फिर से क्रीम की एक लेयर लगाएंगे और अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर आखिरी स्पॉन्ज की लेयर एक लगाएंगे और उसको शुगर सिरप के साथ अच्छी तरह से सोक कर लेंगे। अब हमने पूरे केक को इस क्रीम के साथ अच्छी तरीके से कवर कर देना है। थोड़ी थोड़ी क्रीम अप्लाई करते जाएंगे और स्पैचुला या हम अपने हिसाब से जो भी हमारे पास स्क्रैपर हो उसकी मदद से केक के ऊपर पूरी तरीके से फैलाकर सेट करते जाएंगे ताकि हमारा केक जो है बिल्कुल कवर हो जाए क्रीम के साथ। आहिस्ता आहिस्ता अपने हिसाब से हम सेटिंग देखते जाएंगे, जहाँ जहाँ क्रीम की ज़रूरत हो वहाँ क्रीम मज़ीद अप्लाई करते जाएं और उसको एक लेवल देते जाएं। जितनी फ़ाइन लुक हम दे सकें उतनी हमने उसकी कोशिश करनी है कि इसकी हम क्रीम को इतना एडजस्ट कर सकें कि इसकी फ़ाइन लुक आती जाए। क्रीम की सेटिंग करते टाइम हम जिस भी स्पैचुला से या स्क्रैपर से या पैलेट नाइफ़ से सेटिंग कर रहे हों तो हमने क्या करना है कि उस क्रीम एक्सेस क्रीम उतार कर बाउल में रखते जाना है और उसके बाद हर चक्कर में हमें टिशू से या कपड़े से स्क्रैपर को या पैलेट नाइफ़ को साफ़ करते जाना है, तो ही हमारे पास अच्छी सेटिंग हो सकेगी।
केक कवर हो चुका है, क्रीम से अच्छी तरह सेटिंग हो चुकी है इसकी। जो क्रीम हमने विप की थी उसी में हमने कलर ऐड किया है। उसके बाद हमने उसको पाइपिंग बैग में डालकर नोज़ल सेट की है और उसके बाद हम यहाँ पर डायगोनल शेप में डिज़ाइन कर रहे हैं। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, चेकर बोर्ड बना सकते हैं, जिस किस्म का डिज़ाइन आपको पसंद हो आप उस तरह से इसकी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे तिरछी लाइंस लगाकर इसकी डिज़ाइनिंग करने की की है दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में, तो आप किसी भी तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं अपने हिसाब से। टॉप पे हम स्टार नोज़ल की मदद से छोटे छोटे फ्लावर्स कुछ कुछ फासले पे बनाएंगे। आप चाहें तो इसको एक लेयर के साथ भी कवर कर सकते हैं फ्लावर्स की, के कॉर्नर पे हम फुल लेयर फ्लावर की इसी स्टार नोज़ल की मदद से बना दें, या फिर हम फासले फासले पे रख के इसको फ्लावर्स को बना सकते हैं। तो ये आप पे है कि आप किस हिसाब से इसकी डिज़ाइनिंग करना चाहते हैं। आखिर में हम इसके ऊपर कलरफुल स्प्रिंकल्स छिड़क देंगे। आप चाहें तो सिंगल सिंगल फ्लावर पे डालें, नहीं तो ओवरऑल पूरे पे फैला दें। Four layers vanilla cream cake हमारे पास तैयार है। लेयर्स में क्रीम आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए आपको लेयर्स इनकी नज़र आएंगी। इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि कैसी रही।